नमश्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वागत है आज मैं आपके लिए एक महत्तपन टोपिक लेकर आया हूँ आपको स्वस्थ बनाने के विशे में आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विशे में अगर आप मक्का खाते हैं तो यह विडियो आपके लिए है और अगर आप नहीं खाते तब भी आप इस विडियो को चरूर देखें दोस्तों भारत देश में मक्का परसिद खाते पदारत है मक्का से हमारे सरीर को फाइबर, विटामिन्स, एसिड मिलते हैं यह हमारी सरीर के लिए बहुत अधिक फाइदेवन्द है इसके सेवन से दिल के रोग, कैंसर, आखों की समस्या जैसे बिमारियों के प्रिसानियों से हमारा सरीर दूर रहता है और हम हमेशा स्वस्थ बने रहते हैं तो आईए दोस्तों जानते हैं मक्का कहने के फाइदे पाचन के लिए मक्का पाचन करिया के लिए बहुत अधिक फाइदेवन्द होता है क्योंकि इसमें फाइबर की मातरा अधिक होती है इसके सेवन से पेट के कई विकार ठीक रहते हैं जैसे कबज, बदहजमी, गह सित्यादी एनिमिया मक्के में विटामिन B12 और फोलिक एसिड होता है जो एनिमिया होने से बचाता है और साथ ही इसमें आईरेन की मातरा भरपूर होती है जो नए बलड सेल्स का निर्मान करती है उर्जा मक्के में बरपूर मातरा में स्टार्च और कार्बो हैडरेट मुझूद होते हैं जो तुरंत उर्जा देने के साथ-साथ आपको उर्जावान बनाने में सहयक होते हैं मक्के के सेवन से आप बहुत जल्द ही काम करने की उर्जा आपको मिल जाती है वजन सरीर के वजन को बढ़ाने में मक्का बहुत सहायक है क्योंकि मक्के में कलोरी और कार्बो हाइडरेट होता है जो सरीर में मास लाता है तथा वजन को बढ़ाता है आख मक्के में केरोटुनाइड्स नमक तत्व होता है जो रिटीना पर लाबकारी परभाव डालते हैं जिसके फलसुरूप आँखों के रोशनी बढ़ती है मक्य में विटामिन A भी पाये जाता है जो दृष्टी दोस होने से रोखता है गरबवस्ता मक्य में फोलिक एसिड पाये जाता है जो गरबवती महिलाओं के लिए बहुत लाब दायक होता है अगर गरबवती महिला में फोलिक एसिड के कमी होतों होने वाला बच्चा कमजोर और कुपोसित होता है इसलिए गर्वती महिला को अपने भोचन में मक्के को जरूर सामिल करना चाहिए तो दोस्तो आप भी मक्के को अपने जीवन में सामिल करके बहुत सारी परिसानियों से बस सकते हैं तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक वे शेयर करना ना पूले इसके साथ साथ आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना पू तो